Hello everyone, welcome to StudyTube. बढ़ते हैं आगे इस सीरीज में और करते हैं इस वीडियो में इस सीरीज का सेट नंबर टेन। सेट नंबर वन से लेकर के नाइन तक हम लोग ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। अगर आप प्रीवियस सेट्स को देखना चाहते हैं तो चैनल के प्लेलिस्ट को चेक करो। इस वीडियो का पीडीएफ या फिर इससे पहले वाले जितने भी सेट्स हो चुके हैं उन सारे का पीडीएफ या फिर इस सीरीज के अंदर आने वाले हर वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो ये टेलीग्राम आईडी है, आप इस आईडी के माध्यम से जुड़ जाइए टेलीग्राम चैनल से, या फिर यहाँ पर क्यूआर कोड है, इसे स्कैन कीजिए और टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए। बढ़ते हैं आगे वीडियो में और करते हैं क्वेश्चन नंबर वन को। एक प्रतिरोधक में से विद्युत धारा आई प्रवाहित होती है। एक स्रोत प्रतिरोधक में स्रोत क्या होता है? जो विभवांतर को बनाए रखता है, सेल, बैटरी। टी समय में स्रोत द्वारा आपूर्ति की गई ऊर्जा की मात्रा कितनी होगी? कहने का मतलब जैसे कि सेल है, बैटरी है, टी समय तक हम उसे लगाए रखते हैं सर्किट में, तो वी विभवांतर बनाए रखने के लिए कितनी ऊर्जा की मात्रा होगी, आपूर्ति की जाएगी इस स्रोत के द्वारा। देखिए ऊर्जा बराबर यानी कि एनर्जी बराबर पावर इनटू में टाइम होता है, ये होता है शक्ति गुने में समय। और विद्युत धारा वाले चैप्टर में ना शक्ति के लिए तीन फॉर्मूले हैं जो आपको ध्यान में रखने हैं। पहला है V into में I, दूसरा V के स्थान पर आप I into में R डाल दो तो क्या हो जाएगा, I square R। और I के स्थान पर अगर आप यहाँ पर V बटे में R डाल दो इसी फॉर्मूले से तो ये हो जाएगा आपका V square बटे में R। ये शक्ति के लिए तीन फॉर्मूले हैं जो आपको ध्यान में रखने हैं। अब आप यहाँ पर देखो पावर इनटू में टाइम है, इनमें से पावर का हम कौन सा फॉर्मूला यहाँ पर डालेंगे, जब टाइम से उसमें मल्टीप्लाई होगा तो इसमें से एक मैच कर जाएगा। V into में आई तो होगा नहीं, हमें ऊर्जा का फॉर्मूला चाहिए, लेकिन ये शक्ति का फॉर्मूला है तो ये तो हमारा आंसर नहीं है। देखो यहाँ पर वी आई टी लिखा हुआ है, तो अगर हम पावर के स्थान पर वी आई ले लें और तब यहाँ टी से मल्टीप्लाई करें तो हमारा आंसर आ जाएगा, तो डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो फॉर्मूला आपको ध्यान में रखना है। ये शक्ति के लिए तीन फॉर्मूले हैं, आप एक याद रखो, बाकी सारे आप खुद से डिराइव कर सकते हो, या फिर आसान है तीनों आप डायरेक्ट ही रट लो। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, न्यूमेरिकल बनाने में ये काफ़ी काम आएगा। यदि कोई वस्तु त्रिज्या आर वाले वृत्ताकार पथ के चारों ओर जाने में टी सेकंड का समय लेती है तो वेग v निम्न में से किसके द्वारा दिया जाएगा? एक वस्तु है जो वृत्ताकार पथ के चारों ओर चक्कर लगाती है। मान लीजिए ये पॉइंट ए है, यहाँ से वस्तु चलती है और ऐसे चक्कर लगा करके फिर पॉइंट ए पर आती है और इसमें समय लगता है टी। ये जो वृत्ताकार पथ है इसकी त्रिज्या है आर। हमसे पूछा गया है कि वेग क्या होगा। वेग बोले तो वेलोसिटी है ना, वेलोसिटी बराबर क्या होता है, विस्थापन बट्टे में समय, विस्थापन बट्टे में समय यानी कि डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट और बट्टे में टाइम।
अब मुझे यहाँ पर यह बताओ, अगर एक चक्कर पूरा लगा लिया जाएगा, एक चक्कर पूरा लगा लिया जाएगा तो क्या होगा? प्रारंभिक बिंदु और अंतिम बिंदु एक ही हो जाएगा। जब भी प्रारंभिक बिंदु और अंतिम बिंदु एक हो जाए, जब भी प्रारंभिक बिंदु और अंतिम बिंदु एक हो जाए तो विस्थापन जीरो हो जाता है। तो जीरो बट्टे में टाइम टी बराबर में जीरो। तो यहाँ पर देखो कोई भी विकल्प नहीं है जीरो, लेकिन हमारा आंसर क्या होगा? ये होगा। ये जो सवाल है इसका आंसर ये होगा। यहाँ पर हमसे वेग के बारे में पूछा है। मान लो यहाँ पर अगर गति होता कि भैया गति है v, तो बताओ क्या होगा? गति यानी कि स्पीड, तब हम यहाँ पर डिस्टेंस ना लिख करके, सॉरी डिस्प्लेसमेंट ना लिख करके डिस्टेंस लिखते हैं, दूरी लिखते हैं, दूरी बट्टे में टाइम, दूरी बट्टे में समय। अब एक चक्कर अगर ये वस्तु लगाती है तो एक चक्कर में कितनी दूरी चलेगी? परिधि के बराबर, और वृत्त की परिधि टू पाई आर ये होता है। तो वृत्त की परिधि टू पाई आर और बट्टे में टाइम होता हमारा, तब जाकर के जो हमारा आंसर आता ना वो ये आता, ए नंबर आता। ठीक है, अगर वेलोसिटी पूछ दिया जाएगा तो एक चक्कर लगाने में डिस्प्लेसमेंट जीरो, विस्थापन शून्य, तो वेग भी शून्य। अगर हमसे गति पूछ दिया जाए तो टू पाई आर बटे में टी। तो इस सवाल का जो जवाब है ना, या यहाँ पर हमसे वेग के बारे में पूछा हुआ है, तो इनमें से कोई भी आंसर हमारा सही नहीं है। जब मैं आपको पीडीएफ दूंगा ना तो वहाँ पर मैं इसको सही करके दूंगा, या तो मैं यहाँ पर गति कर दूंगा, या फिर मैं क्या करूँगा, यहाँ पर वेग रहने दूंगा और ऑप्शन में मैं जीरो डाल दूंगा। जब हम आवर्त सारणी के समूहों में नीचे जाते हैं तो क्या होता है? जब हम आवर्त सारणी के समूह में, जब हम किसी भी ग्रुप में नीचे जाते हैं ऐसे, तो क्या होता है? कोशों की संख्या बढ़ती है, नंबर ऑफ शेल्स, कोशों की संख्या बढ़ती है। कोशों की संख्या बढ़ेगी तो नो डाउट जो परमाणु त्रिज्या है, परमाणु का आकार है, ये भी बढ़ेगा। तो हम लिख सकते हैं परमाणु का जो आकार है, एटम का जो साइज है, ये भी इंक्रीज होगा। उसके बाद क्या होगा? जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, जो संयोजकता इलेक्ट्रॉन है, जो संयोजी इलेक्ट्रॉन है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, इसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा। एक समूह में जितने भी तत्व आते हैं ना, सब में वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो है समान ही होता है। जो धात्विक गुण है, मेटेलिक कैरेक्टर है, जो धात्विक गुण है, जो मेटेलिक कैरेक्टर है, ये भी इंक्रीज होगा, बढ़ेगा। तो ये सारे पॉइंट्स आपको ध्यान में रखना है कि कोशों की संख्या बढ़ती है, परमाणु त्रिज्या बढ़ती है या परमाणु आकार बढ़ता है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन संयोजी इलेक्ट्रॉन में कोई परिवर्तन नहीं आने वाला है, धात्विक गुण भी यहाँ पर बढ़ेगा। शेलों की संख्या घटती जाती है, ये गलत हो जाएगा। वैलेंस इलेक्ट्रॉन कम हो जाते हैं, गलत हो जाएगा। वैलेंस इलेक्ट्रॉन में कोई परिवर्तन नहीं होगा। जैसे समूह संख्या एक है, इसके अंदर जो भी तत्व आते हैं सबके लिए वैलेंस इलेक्ट्रॉन एक है। शेल की संख्या बढ़ती जाती है, ये हमारा सही हो जाएगा। परमाणविक आकार कम हो जाता है, ये गलत हो जाएगा, बढ़ जाता है, कम नहीं होता है।
मानव नरों में मूत्र और वीर्य के प्रवाह के लिए एक ही अनाग है, यानी कि एक ही पैसेज है, एक ही रास्ता है, जिसे डैश कहते हैं। तो मानव नरों में, मानव नरों में ये जो रास्ता है, ये जो रास्ता है, यहीं से सीमेन भी बाहर आता है, यानी कि यहीं से वीर्य भी बाहर आता है और यहीं से मूत्र भी बाहर आता है। दोनों के लिए एक ही रास्ता है। इसे हम लोग मूत्र मार्ग बोलते हैं। मूत्र मार्ग, यूरेथ्रा, मूत्रवाहिनी नहीं बोलते हैं। देखो यहाँ पर मूत्रवाहिनी भी है, मूत्र मार्ग होगा, ठीक है। सी हमारा राइट आंसर होगा। मूत्रवाहिनी क्या है? ये है मूत्रवाहिनी, यूरेटर हम इसे बोलते हैं इंग्लिश में। ये मूत्रवाहिनी है। किडनी से, किडनी से मूत्र को ये मूत्रवाहिनी जो है ले करके इस मूत्राशय में ले, आ, लाती है। मूत्रवाहिनी का काम क्या है? किडनी से मूत्र को मूत्राशय में लाना। और ये देखो, ये टेस्टिकल है या टेस्टिस, वृषण बोलते हैं। इसमें क्या बनेगा? इसमें शुक्राणु, ये शुक्राणु जो है इस शुक्रवाहिका से ऐसे होकर के, शुक्रवाहिका से ऐसे होकर के इस रास्ते से ऐसे आएगा और मूत्र यहाँ से मूत्राशय है तो ये ऐसे आएगा। तो जिस रास्ते से, जिस रास्ते से वीर्य बाहर आता है, सीमेन बाहर आता है, उसी रास्ते से मूत्र भी बाहर आता है। ये कॉमन रास्ता है, इसे हम लोग बोलते हैं मूत्रमार्ग, यूरेथ्रा बोलते हैं। सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। डिंब वाहिनी नलिका, ये तो मादाओं के अंदर होता है। तो ये मूत्रवाहिनी, यूरेटर एंड ये यूरेथ्रा, इन दोनों में अंतर जो है याद रखिएगा, जल्दबाजी में मूत्रवाहिनी मत टिक मार देना आप। निम्नलिखित में से कौन सा फूल के केंद्र में मौजूद होता है? फूल के केंद्र में, ये देखो, ये है फूल के केंद्र में, इसी को हम लोग पिस्टिल बोलते हैं, इसी को हम लोग कार्पल बोलते हैं, इसी को हम लोग अंडप बोलते हैं। इनके तीन भाग होते हैं, वर्तिकाग्र, वर्तिका और अंडाशय। ये पुष्प का मादा जनन भाग है। नर जनन भाग को हम लोग पुंकेसर बोलते हैं, जिसके दो भाग होते हैं, एंथर यानी कि परागकोश और फिलामेंट यानी कि तंतु। इस परागकोश में परागकण का निर्माण होता है। तो सेंटर में कौन है, बीच में कौन है? अंडप। अंडप बोल दो या फिर स्त्री केसर बोल दो या फिर कार्पल बोल दो या फिर पिस्टिल बोल दो। बहुविखंडन द्वारा उत्पन्न होता है। ये सारे जो क्वेश्चंस मैं आपको करवा रहा हूँ ना, ये सारे एएलपी के एग्जाम में ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं 2018 में, ठीक है। 2018 में ये सारे सवाल पूछे जा चुके हैं। तो अगर आपको ये सवाल आसान लग रहे हैं तो ठीक है, कोई बात नहीं, बट ये एग्जाम के पूछे हुए सवाल हैं। बहुविखंडन द्वारा उत्पन्न होता है, ये आपको अच्छे से याद रखना है। कई बार मैं आपको ये दिखा चुका हूँ। विखंडन, द्विविखंडन, द्विविखंडन अमीबा है और लिशमेनिया, लिशमेनिया के कारण कालाजार होता है।
बहुविखंडन प्लाज्मोडियम, प्लाज्मोडियम परजीवी के कारण मलेरिया होता है। पुनर्जनन जैसे कि प्लेनेरिया है, हाइड्रा है। मूकलन में ईस्ट है, हाइड्रा है। ब्रायोफाइलम है, ब्रायोफाइलम के लिए आपको कायिक प्रवर्धन भी ध्यान में रखना है। विखंडन, विखंडन विधि द्वारा स्पाइरोगारा में होगा जो कि हरा शैवाल है। बीजाणु समासंग यानी कि स्पोर फॉर्मेशन जो आपको यहाँ पर दिया हुआ है राइजोपस, राइजोपस में होता है बीजाणु समासंग द्वारा अलैंगिक प्रजनन। मॉस हो गया, फर्न हो गया, फर्न जो है टेरिडोफाइट है, मॉस ब्रायोफाइट है। कायिक प्रवर्धन के अंदर तीन कृत्रिम विधि है, परतन, कलम और, और रोपण। हमारा आंसर क्या हो जाएगा? बहुविखंडन द्वारा पूछा है तो प्लाज्मोडियम हमारा राइट आंसर हो जाएगा। न्यूटन द्वारा गणित की निम्नलिखित शाखाओं में से किसका आविष्कार किया गया था? तो न्यूटन ने, न्यूटन ने मैथमेटिक्स का एक नया ब्रांच खोज डाला जिसे हम लोग बोलते हैं गणना, इंग्लिश में बोलते हैं कैलकुलस। कैलकुलस ये मैथ्स का एक ब्रांच है जिसकी खोज न्यूटन ने की। गति का पहला समीकरण किसके बीच संबंध दर्शाता है? गति के तीन समीकरण हैं, गति के तीन समीकरण हैं। पहला ये है v is equal to U plus A T, दूसरा ये है s is equal to U T plus half A T square, तीसरा है v square minus U square is equal to two A S. यहाँ जो v है यह है अंतिम वेग, u है प्रारंभिक वेग, a है त्वरण, t है समय और s है हमारा विस्थापन। तो यहाँ पर देखो जो पहला समीकरण है ये वेग और समय के बीच में है, ठीक है, वेग और समय के बीच में है संबंध। दूसरा जो है ये है आपका स्थिति बोल सकते हो या फिर विस्थापन बोल सकते हो, है ना, स्थिति, स्थिति और समय के बीच में। और जो तीसरा है यह है वेग और स्थिति के बीच में, वेग और स्थिति के बीच में, पोजीशन, वेलोसिटी एंड पोजीशन के बीच में। हमसे पूछा है गति का पहला समीकरण वेग और समय के बीच में, बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। और ये जो गति के समीकरण है ये तभी लागू होता है जब जो त्वरण है, त्वरण ये आपका नियत होता है, यानी जो एक्सेलरेशन है ये कांस्टेंट होता है, तभी ये फॉर्मूले जो है वैलिड होते हैं। अगर एक्सेलरेशन चेंज हो रहा है समय के साथ तब ये वाला फॉर्मूला सब काम नहीं आता है, सब फेल हो जाता है। तो गति का समीकरण तभी लागू होगा जब त्वरण नियत हो। ध्वनि की पिच किस पर निर्भर करती है? ध्वनि की पिच, पिच को हम लोग हिंदी में बोलते हैं तारत्व। तो आवृत्ति बढ़ने से ध्वनि का तारत्व बढ़ता है, यानी कि पिच जो है बढ़ती है, इससे आवाज़ पतली होती है। अगर आवृत्ति कम हो तो तारत्व कम होगा, आवाज़ जो है मोटी हो जाएगी। अगर आयाम बढ़े तो ध्वनि की प्रबलता बढ़ती है, ध्वनि की प्रबलता बढ़ती है मतलब आवाज़ जो है और, यानी कि आवाज़ और लाउड हो जाती है, आवाज़ जो है और ऊंची हो जाती है। और अगर आयाम कम होगा तो प्रबलता कम, आवाज़ जो है कम हो जाएगी। तो हमारा आंसर यहाँ पर आवृत्ति हो जाएगा। माध्यम बदलने से ध्वनि की आवृत्ति नहीं बदलती है। ध्वनि एक अनुदैर्ध्य तरंग है, यह निर्वात में नहीं चलती।
निम्नलिखित में से कौन सा एक धनायन है? कौन सा एक धनायन है? आयन दो प्रकार के होते हैं, धनायन जिन पे धन आवेश होता है, ऋणायन जिन पे ऋण आवेश होता है। अमोनियम, अमोनियम आयन होता है N H four plus, nitrate ion होता है एन ओ थ्री माइनस, ये नाइट्रेट आयन है, ये नाइट्राइट आयन है और ये नाइट्राइड आयन है। कार्बोनेट का होता है C O three two minus, hydroxide का होता है ओ एच माइनस। तो बस एक ही है धनायन इसमें और ये है ए। तो जो अमोनियम आयन है ये क्या है कि धनायन है, कैटायन है, प्लस वन चार्ज होता है। आपसे मैं एक सवाल पूछता हूं, उसका आप आंसर दो। अमोनियम नाइट्रेट, अमोनियम नाइट्रेट का फॉर्मूला क्या होगा? आप कमेंट करके हमें बताएं अमोनियम नाइट्रेट का फॉर्मूला क्या होगा। निर्वात में प्रकाश का वेग कितना होता है? निर्वात में प्रकाश का वेग कितना होता है? निर्वात में प्रकाश का वेग इतना होता है। डी हमारा राइट आंसर। जो वायु का अपवर्तनांक है वो है 1.0003। तो अगर हम प्रकाश के वेग की बात करें तो एयर में, एयर में भी हम लोग इतना ही बताते हैं, हालांकि होगा इससे थोड़ा सा कम। क्यों? क्योंकि इसका जो अपवर्तनांक है एयर का वो देखो 1.0003 है, थोड़ा सा ही कम जो है ये वेग होगा एयर में, इसीलिए हम लोग एयर में वही लेकर के चलते हैं स्पीड जो कि निर्वात में होता है, क्योंकि इसका अपवर्तनांक जो है देख लो बहुत ही कम है। जब मैग्नीशियम रिबन को हवा में जलाया जाता है तो कौन सा यौगिक उत्पन्न होता है? मैग्नीशियम रिबन है, इसको हवा में जलाया जाता है, मतलब कि ऑक्सीजन में जलाया जाता है, जलाने पर बनेगा मैग्नीशियम ऑक्साइड। आप चाहो तो इसे बैलेंस कर सकते हो, ये बैलेंस्ड हो गया। यह है आपका मैग्नीशियम ऑक्साइड, यह है मैग्नीशियम ऑक्साइड और ये वाइट पाउडर होता है, सफ़ेद रंग का चूर्ण होता है, ये वाइट पाउडर होता है मैग्नीशियम ऑक्साइड। ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ये संयोजन अभिक्रिया है, दो अभिकारक आपस में अभिक्रिया करके एक उत्पाद यहाँ पर बना रहे हैं, तो ये संयोजन अभिक्रिया है। मैग्नीशियम ऑक्साइड हालांकि जल में उतना घुलनशील नहीं है, लेकिन फिर भी जल, फिर भी जल में घुलने के बाद जो है यहाँ पर मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बनता है। इसे हम लोग बोलते हैं milk of magnesia, milk of magnesia. Antacid की तरह इसका इस्तेमाल किया जाता है पेट की अम्लता को कम करने के लिए, प्रति अम्ल की तरह इसका उपयोग किया जाता है। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया बोलते हैं इसे, और सिंपली मैग्नीशिया हम लोग बोलते हैं मैग्नीशियम ऑक्साइड को। यदि घोल से धातु ए धातु बी को विस्थापित कर दे तो धातु ए डैश। यदि घोल, जैसे मान लो कोई घोल है, ये घोल है कॉपर सल्फेट का, जलीय विलयन कॉपर सल्फेट का है, इसमें हमने डाल दिया आयरन। हमने जब इसमें आयरन डाला तो क्या हुआ कि अब यहाँ पर बन गया फेरस सल्फेट का घोल और आयरन बेचारा यहाँ पर अकेला रह गया। इस घोल का जो कलर था पहले नीला था, अब क्या है फेरस सल्फेट बन गया तो ये नीलापन जो है खत्म हो जाता है, हल्का जो है ग्रीन हो जाता है। तो इससे ये समझ में आ जाता है कि अब कॉपर सल्फेट कॉपर सल्फेट का घोल नहीं, अब कॉपर सल्फेट का जो घोल है वो कॉपर सल्फेट का घोल नहीं रहा, कलर चेंज हो गया, मतलब कि नया घोल बन चुका है, नया कंपाउंड का घोल बन चुका है, तो फेरस सल्फेट का बन चुका है। कॉपर को देखो भगा दिया, इसके सोल्यूशन से इस आयरन ने कॉपर को भगा दिया, इसको साइड कर दिया और अपना सोल्यूशन बना लिया। ऐसा तभी हो सकता है जब ये जो आयरन है ये ज़्यादा पावरफुल हो, ज़्यादा ताकतवर हो, तभी तो इसको मार करके, कॉपर को मार करके भगा दिया। तो घोल से धातु ए धातु बी को भी स्थापित कर देता है, मतलब धातु ए जो है ज़्यादा प्रतिक्रियाशील है, धातु बी की तुलना में कम नहीं, धातु बी की तरह, धातु बी की तुलना में अधिक प्रतिक्रियाशील है, तो डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो ऐसे सवालों को बनाने के लिए ये रिएक्टिविटी सीरीज आपको याद रखना होगा। हर ऊपर वाली जो धातु है, हर ऊपर वाली जो धातु है वो विस्थापित कर देगी अपने से नीचे वाले धातु को उसके घोल से। तो आयरन ऊपर है और कॉपर नीचे है, इसीलिए कॉपर सल्फेट के घोल से इस आयरन ने कॉपर को विस्थापित कर दिया। यह विस्थापन अभिक्रिया का उदाहरण है। पुरुष में प्राथमिक यौन अंग कौन सा है? पुरुष में प्राथमिक यौन अंग कौन सा है? अब यौन अंग urethra, penis, testis, epididymis, vas deferens, prostate gland, seminal vesicle, ये सारे जो हैं सेक्स ऑर्गन्स ही कहलाते हैं, रिप्रोडक्टिव सिस्टम का ही पार्ट है। लेकिन यहाँ पूछा है प्राथमिक यौन अंग कौन है, प्राइमरी सेक्स ऑर्गन कौन है, तो ये होता है वृषण। क्यों हम बोलते हैं इसे ऐसा? क्योंकि स्पर्म का प्रोडक्शन होता है इसमें, स्पर्म का प्रोडक्शन होता है इसमें, इसीलिए बोलते हैं। और सेक्स हार्मोन भी इसी में बनता है, टेस्टोस्टेरोन। तो ये मेन कारण है ये बोलने का कि ये प्राइमरी सेक्स ऑर्गन है। महिलाओं के अंदर जो प्राइमरी सेक्स ऑर्गन है वो है अंडाशय, क्योंकि एग का जो फॉर्मेशन है ये अंडाशय में ही होता है। पृथ्वी के चारों ओर एक पूरा चक्कर लगाने में चंद्रमा द्वारा किया गया कार्य निम्नलिखित में से किसके बराबर है? पृथ्वी के चारों ओर एक पूरा चक्कर लगाने में, एक पूरा चक्कर लगाने में चंद्रमा द्वारा किया गया कार्य निम्नलिखित में से किसके बराबर है? याद रखिएगा, वृत्ताकार पथ में, वृत्ताकार पथ में गतिमान पिंड पर किया गया कार्य शून्य होता है। कोई भी वस्तु जो है अगर वृत्ताकार पथ पे घूम रही है तो हर पॉइंट पे इस उसके द्वारा किया गया कार्य जीरो है। ऐसा नहीं है कि एक चक्कर लगाने के बाद जीरो होगा।
एक चक्कर लगाने के बाद जीरो नहीं होगा, हर पॉइंट पर जीरो होगा। कहने का मतलब वो आधा चक्कर लगाए, पूरा चक्कर लगाए, एक चौथाई चक्कर लगाए, किसी भी समय किया गया कार्य शून्य होगा। तो पृथ्वी के चारों ओर घूमने में चंद्रमा या कृत्रिम उपग्रह द्वारा किया गया कार्य जीरो, सूर्य के चारों ओर घूमने में ग्रह ग्रहों के द्वारा किया गया कार्य जीरो, नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन के घूमने में किया गया कार्य जीरो। तापीय अपघटन के दौरान अमोनियम नाइट्रेट उत्पन्न करता है। अपघटन अभिक्रिया हम लोग किसे बोलते हैं? अपघटन अभिक्रिया। अपघटन अभिक्रिया में क्या होता है कि हमारे पास एक अभिकारक होता है, हम उसे ऊर्जा देते हैं, हम उसे ऊर्जा देते हैं और ये अभिकारक टूट जाता है दो या दो से अधिक उत्पाद में, दो या दो से अधिक उत्पाद में टूट जाता है। अभिकारक एक ही होता है, हम उसे ऊर्जा देते हैं। अब ये जो ऊर्जा है हम दे सकते हैं हीट के फॉर्म में, हम दे सकते हैं लाइट के फॉर्म में, हम दे सकते हैं करंट के फॉर्म में। हमें ऊर्जा देनी है, इसी को हम लोग अपघटन अभिक्रिया बोलते हैं या फिर वियोजन अभिक्रिया बोलते हैं। तापीय अपघटन का मतलब यह हुआ कि हमने हीट के फॉर्म में एनर्जी दी है। अगर हम लाइट के फॉर्म में देते तो प्रकाशीय अपघटन हो जाता और हम अगर इलेक्ट्रिक करंट के रूप में देते हैं तो वैद्युत अपघटन हो जाता। तो यहाँ पर क्या है कि अमोनियम नाइट्रेट हमारा एक अभिकारक है, यह है अमोनियम नाइट्रेट। जस्ट थोड़ी देर पहले मैंने आपसे सवाल पूछा था कि अमोनियम नाइट्रेट का फॉर्मूला क्या होगा, देख लो यही है। एक अभिकारक है, इसको किया जाता है हीट, तो ये दो उत्पाद यहाँ पर बनते हैं। ये क्या है? नाइट्रस ऑक्साइड, जिसे हम लोग लाफिंग गैस बोलते हैं, ये ग्रीन हाउस गैस भी है। ये हमारा आंसर। निम्नलिखित ट्रायड में से कौन सा एक डोबेराइनर ट्रायड का प्रतिनिधित्व करता है? अब जो डोबेराइनर थे उन्होंने तीन ट्रायड्स दिए थे, lithium sodium potassium, calcium strontium barium, chlorine bromine iodine. इसको याद रखिए बहुत ही अच्छे से, एग्जाम में खूब सवाल आते हैं यहाँ से। तो यहाँ पर देखो लिथियम सोडियम पोटेशियम, बी हमारा आंसर। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? ठोस पदार्थ कठोर होते हैं, सही है, ठोस पदार्थ कठोर होते हैं। ठोस पदार्थों का आकार अनिश्चित होता है, ये तो गलत हो जाएगा। ठोस पदार्थों का आकार अनिश्चित नहीं, निश्चित होता है। ठोस पदार्थ का आयतन निश्चित होता है, ये सही है। ठोस पदार्थ लगभग असंपीड्य होते हैं, ये भी सही है। सबसे ज्यादा संपीड्य कौन है? Gas. Gas, compressed natural gas. Natural gas को कंप्रेस करके, संपीड्य करके सिलेंडर में भर दिया जाता है। जो आपके ठोस होते हैं वो लगभग असंपीड्य होते हैं, द्रव जो है वो भी लगभग असंपीड्य ही होते हैं। सबसे ज़्यादा जो संपीड्य है वो है गैस। हमारा आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा। लिख रखा है यहाँ पर, लिख रखा है यहाँ पर ठोस पदार्थों का आकार अनिश्चित होता है, जबकि गलत है। ठोस पदार्थों का आयतन और आकार दोनों ही निश्चित होते हैं। निम्नलिखित में से किसका परमाणु द्रव्यमान सबसे कम है? हीलियम का परमाणु द्रव्यमान क्या है? हीलियम का परमाणु द्रव्यमान, हीलियम का जो रासायनिक प्रतीक है वो एच ई है, परमाणु द्रव्यमान चार यू है।
नाइट्रोजन का जो प्रतीक है एन है, परमाणु द्रव्यमान चौदह यू है। लिथियम का सिंबल एल आई है, परमाणु द्रव्यमान सात यू है। और हाइड्रोजन का सिंबल तो आपको पता ही है, परमाणु द्रव्यमान वन यू है। सबसे कम परमाणु द्रव्यमान पूछा है तो हमारा आंसर डी हो जाएगा। मान लीजिए यहाँ पर परमाणु द्रव्यमान न देकर के आपसे मोलर द्रव्यमान पूछ लेता, मोलर मास, मोलर मास पूछ लेता, तो हम क्या करते हैं, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही सिंपल। संख्यात्मक मान हम वही लेंगे, चार चौदह सात एक, बस यू के स्थान पर हम लोग ग्राम लगा देंगे, ग्राम ग्राम ग्राम। ये मोलर द्रव्यमान हो गया। ये एक परमाणु के द्रव्यमान है, ये सारे के सारे, ठीक है, एक परमाणु का द्रव्यमान है। हीलियम के एक परमाणु का द्रव्यमान जो है चार यू है, ये एक परमाणु है, इसका द्रव्यमान चार यू है। मोलर द्रव्यमान का मतलब six point zero two two into ten to the power twenty three, इतने परमाणु का द्रव्यमान हो गया, ये इतने एटम्स का द्रव्यमान हो गया, ठीक है। संख्या में बहुत सारे ऐसे एटम्स होंगे, बहुत सारे इतने एटम्स होंगे, उसका परमाणु द्रव्यमान है चार ग्राम। अमीबा में किस प्रकार का अलैंगिक प्रजनन होता है? अमीबा में किस प्रकार का होता है? बाइनरी विखंडन या फिर द्विविखंडन, बाइनरी विखंडन या फिर द्विविखंडन। निम्नलिखित में से किन ऊतकों में कोशिकाएं जीवित होती है, लंबी और कोनों पर अनियमित रूप से स्थूल होती है? यह है स्थूल कोण ऊतक यानी कि कोलेनकाइमा। कोलेनकाइमा ऊतक की कोशिकाएं जो होती है वो जीवित होती है, लंबी होती है और अनियमित ढंग से कोनों पर मोटी होती है और इनके कोशिकाओं के बीच बहुत कम स्थान होता है। ये क्लास नाइन्थ एनसीईआरटी का कटआउट है, एक बार ध्यान से इसको आप पढ़ लेना। कोलेनकाइमा टिश्यू के कारण जो है पौधों में लचीलापन होता है, यानी पौधे के जो कुछ हिस्से होते हैं वो लचीले होते हैं, वो मुड़ जाते हैं लेकिन आसानी से टूटते नहीं हैं। इसके पीछे कारण है कोलेनकाइमा टिश्यू। एक बार खुद से आप इसको पढ़ना जरूर। एक चीज़ और याद रखो, ये जो स्क्लेरेन्काइमा है ना, इनके जो सेल्स हैं, सरल अस्थायी ऊतक तीन प्रकार के होते हैं, पैरेन्काइमा, कोलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा। ये जो स्क्लेरेन्काइमा है, इनके जो सेल्स होते हैं वो डेड होते हैं, मृत होते हैं। बाकी कोलेनकाइमा, पैरेन्काइमा, एरेनकाइमा, एरेनकाइमा जो है पैरेन्काइमा का ही एक टाइप है, इन सब के जो सेल्स होते हैं वो जीवित होते हैं। एक वक्रीय दर्पण, एक वक्रीय दर्पण जिसमें परावर्तन सतह अंदर की ओर वक्रीय होती है उसे कहा जाता है। देख लो, ये भी एक गोलीय दर्पण है या फिर वक्रीय दर्पण है, ये भी गोलीय दर्पण है, दोनों गोलीय दर्पण है। इस वाले में जो परावर्तक सतह है ये देखो अंदर की ओर वक्रीय है, अंदर की ओर, और इस वाले में जो परावर्तक सतह है ये बाहर की ओर है। इस साइड से यहाँ पर सिल्वर पॉलिश्ड है, इधर में इस साइड से सिल्वर पॉलिश्ड है, तो ये अंदर की ओर वक्रीय है, ये बाहर की ओर वक्रीय है, तो ये कॉन्केव मिरर है, अवतल दर्पण है। ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा।
सोडियम कार्बोनेट की हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से अभिक्रिया में उत्पन्न गैस कौन सी है? देखिए सोडियम कार्बोनेट है, सोडियम धातु है तो यह धातु का कार्बोनेट है और ये अम्ल है। याद करो मैंने आपसे कहा था कि आपको अच्छे से याद रखना है कि धातु का कार्बोनेट या फिर बाइकार्बोनेट जब अम्ल के साथ अभिक्रिया करता है तो वहां पर उत्पन्न होती है कौन सी गैस? Carbon dioxide. धातु अम्ल की अभिक्रिया में हाइड्रोजन गैस उत्पन्न होती है, लेकिन धातु का कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट के साथ अम्ल की अभिक्रिया से कार्बन डाइऑक्साइड गैस उत्पन्न होती है। पौधों में डैश हार्मोन के संचार के कारण वे प्रकाश की ओर झुक जाते हैं। तो पौधे जो होते हैं वो प्रकाश की दिशा में झुक जाते हैं किस हार्मोन के कारण? यह है ऑक्सिन, ऑक्सिन हार्मोन के कारण। साइटोकाइनिन, साइटोकाइनिन जो है सेल डिवीजन को प्रमोट करता है, यानी कोशिका विभाजन के दर को जो है ये बढ़ाता है। जैसे एक कोशिका है ना, ये कोशिका है, अगर इस कोशिका को विभाजित होना है तो सबसे पहले इस कोशिका का आकार में वृद्धि होता है, तब जाकर के ये कोशिका जो है ऐसे विभाजित होती है। तो यहाँ पर जो है हार्मोन काम करता है ऑक्सिन, और यहाँ पर जो हार्मोन काम करता है वो है साइटोकाइनिन। लेकिन फिर भी आपसे पूछ ले कि भाई सेल डिवीजन कौन करवाता है, वहाँ पर ऑक्सिन और साइटोकाइनिन में से किसी एक के साथ जाना हुआ तो आप जाएंगे साइटोकाइनिन के साथ। एब्सिसिक अम्ल, जिसे हम लोग तनाव हार्मोन भी बोलते हैं, तनाव हार्मोन भी बोलते हैं, स्ट्रेस हार्मोन भी बोलते हैं, ये क्या करवाता है? स्टोमेटा को बंद करवाता है, रंध्र को बंद करवाता है, स्टोमेटा को बंद करवाता है। जो मरुस्थलीय पादप होते हैं ना वहाँ पे, क्योंकि वहाँ पर पानी की कमी होती है, स्टोमेटा खोल नहीं सकता है जो पादप होते हैं, वरना पानी जो है जो भी है बॉडी में वही पानी जो है निकल जाएगा भाप बन करके, इसीलिए वो स्टोमेटा को बंद करके रखता है ये हार्मोन। जिबरलिन के कारण पूछ दे तो आप बोल सकते हो कि तने की लंबाई को ये हार्मोन बढ़ाता है, तने की लंबाई को, तने की लंबाई को बढ़ाता है। जैसे गन्ने की लंबाई जो बढ़ती है वो जिबरलिन हार्मोन के कारण। तो यहाँ पर जाकर के हमारा सेट नंबर टेन कंप्लीट होता है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें। मिलते हैं अगले पार्ट में, अगले सेट में। पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए इस टेलीग्राम चैनल से जुड़े। Thank you so much.